कॉंगर्स नेता और वधायक बंदू तिर्की ने जमीन लूट के खिलाफ आंदोलन की शुरुवात कर दी आंदोलन के पहले चरन में रांची जिला के सभी 22 अंचलों में धर्ना प्रदर्शन किया गया जिसमें बंदू तिर्की भी शामिल हुए आंदोलन में जहरकन जनादिकार मच आदिवाशी शेना और सी एंटी एस पीटी बचाव संगर्श मोर्चा के बैनर तले आयोचित किया गया जमीन लूट का आरोप लगाते वे बंदू तिर्की ने इसके खिलाफ आंदोलन का बिगुल फुक दिया पहले चरन में राची जिले के 32 अंचलों में प्रदशन किया गया बंदू तिर्की ने आरोप लगाया कि आदिवासी मुलवासियों की जमीन अंचल कर्णियों की मिली भगत से लूटी जा रही है अंचल मुख्याले में ऑनलाइन किसी की जमीन किसी के नाम पर कर दिया जाता है जमीन के खाता प्लोट और रगबा में हेरा फेरी की जाती है बंदू तिर्की ने आरोप लगाया कि जमीन से जुड़े मामलों में खुलियाम भरस्टाचार का बुलबाला है गयार मज़ुर्वा जमीन और सरकारी जमीन की खुली लूट हो रही है वही धर्णे पर बैठे प्रदशन कारियों ने आरोप लगाया कि राज्य सरकार आदिवासी मुलवासी के हितों की उपेक्षा कर रही है जब से जर्खन राज अलग हुआ है और जर्खन राज अलग होने के बाद सबसे ज़्यादा अगर किसी चीज़ का प्रभावित हुआ है तो जमीन का हुआ है और हर अंचल में जितना भी राची का अंचल है राची नहीं पूर जर्खन का जो भी अंचल है सबी अंचल में अंचल अधिकारी, राजस करमचारी और जितने भी जमिन से संबंदित जो अधिकारी है वो बहुत गड़बड किये हैं कहीं पर खतियान फटा हुआ है तो कहीं रजिस्टर्टू में उल्टा चड़ा हुआ है किसी के रसीद निर्गत नहीं हो रहा है यह तमाम सरा जो बिसंगती है वो जहरखंड के अंचल अधिकारी में देखने के मिलते हैं बुक्त भोगी गरीब जनता है गरीब रयत है वो लोग बेचारा ओफिस का चकर लगा लगा के अंचल का चकर लगा लगा के परिसान है वो लोग इसी आस में है कि हमारा जमीन लेकिन कब जाद उसी किसी और का क्यों क्यों त्रिउटी कहीं हुआ है तो अंचला धिकारी से ही इसी संबन्द में आज हम लोग विशाल धारना आयोजन किये हैं और जितने भी राची के परखंड है तमाम परखंडों में आज बंधु तिर्की के आदेश से मानिये हमारे बंधु तिर्की विधायक मोहदय के मांडर विधायक के आदेश से हम लोग यहां पर धारना एक दि किया जाएगा तो ये काला अध्याई की शुरुवात साबित होगा दरसल जल जंगल और जमीन को लेकर जहारकर में श्यासत होती रही है बंदु तर्गी रे जमीन के मुद्दे पर राज सरकार को जमीन पर लाने की कोशिश शुरू करती है सबरंग समचार के लिए राज़ी सिच्टर एंजिन कुमार के रपोर्ट